तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं My Android application के बारे में एक ऐसा application जिसकी मदद से आप अपने Android के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं अपने mobile के hardware के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं जैसे आपके mobile में जो camera है और रियल में 13 Megapixel या जितना company ने बोला है उतना है की नहीं है आपके mobile का display resolution क्या है और बहुत कुछ तो इस वीडियो को last तक जरूर देखिएगा अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए आप bell का भी icon दबा दीजिए जिससे सारी notification आपको मिलते रहे आप application को on करेंगे आपको सामने बहुत सारे option दिखाई देंगे सबसाब पहला option है my phone app जिस पर click करने के बाद आपको दिखाई देगा आपके mobile में अभी तक आपने कौन-कौन से application इंस्टॉल किये है और उन्होंने कितना space लेके रखा है आपके mobile में और सारे detail आपको यहां पे हर एक application जो भी इंस्टॉल है उसका detail आपको मिल जाता है अब चाहे तो यहां से जो application यूज नहीं हो रहा है उसको आप यहां से delete भी कर सकते है उसके बाद आपको option दिखाई देता है recently use और less use application के लिए वो access करने के लिए आपको एक permission देना होगा आपने mobile में इसको आप allow कर दीजिया और उसके बाद देखेंगे आपने कौन से application सबसे ज़्यादा कम use किया है उसके accordingly आप उसको install भी कर सकते है या फिर कौन से application आपने recently use किया वो सारे detail आपको इस app में दिखने को मिल जाएते हैं पर आता है memory का option, memory का option पर click करते ही आपको दिखाई देगा कि आपक total memory है, कितना use हो चुका और कितना खाली है तो इस option की मदद से आप mobile का total memory information जान सकते हैं, third number पर आता है internet data use इस पर आप देख सकते है monthly, weekly और daily आपने कितना data use किया हुआ है इस application की मदद से, next option जो आता है fourth number पर आता है internet speed check इसकी मदद से आप देख सकते है आपका जो service provider है वो आपको कितने speed में internet data provide कर रहा है, आपके mobile में कितने speed से internet data चल रहा है, तो बहुत ही अच्छा application है आप देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे mobile का जो भी data uploading speed है और downloading speed है वो testing चालू है, और यहाँ पर जैसे यह complete होगा, यहाँ पर मुझे दिखाई देदेगा, आप देख सकते हैं, download speed जो है वो दिखाई दे चुका है, 2.65 Mbps, ऐसे ही आप भी अपने mobile का data चेक कर पाएंगे, कितना speed में आपका mobile में data चल रहा है, नेक्स्ट option है internet का, जैसे आप internet पर क्लिक करेंगे, आपको दिखाई देगा, जो आपका headset में कौन सा network चल रहा है, 3G, 4G, 2G या 5G, जो भी है आपको यहाँ पर दिखाई देगा, नेक्स्ट option है camera information, जैसे आप क्लिक करेंगे, आपको दिखाई देगा, आपका back camera कितना megapixel है, और front camera कितना megapixel है, और software automatically दिखा देता है, जिससे आप confirm कर सकते है, जो real में आपका hardware उतना megapixel का है की नहीं है, जितना company ने बोला है, उसके बा आप screen capture कर सकते है, उसके बाद जो हमारा next option आता है, वो है screen का, screen density, इसके आपको दिखाई देगा, जो आपका display का क्या resolution है, और अभी कितने resolution पर आपका display चल रहा है, उसके बाद जो हमारा next option आता है, वो आपता Android information का, Android version का, अब देख सकता है, Oreo करके मेरा, अब Android version है, उसके बाद है mobile information, manufacturing का, तो उसका detail अपने को दिखाई देदेता है, फिर Android tips के भी option आपको इस app के अंदर मिल जाते है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को like करे, subscribe करे, हमारे channel को, जैहिन, thank you.